हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू का finger chips. आपने आलू से कई तरह का chips papad बनाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के देखिए, आपको ये तरीका इतना अच्छा लगेगा कि हर बार इसी तरीके से आलू का finger chips बनाएंगे। और देख रहे हैं बिल्कुल ये काला नहीं पड़ता है, बिना उबाले ये आलू का chips बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो किस तरीके से मैंने इसे बना के तैयार किया है, चलिए इस वीडियो के माध्यम से फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ चार बड़े साइज का आलू ले लिया है। इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। देख सकते हैं ये जो आलू है ये पीला वाला हमने आलू लिया है, यानी सफ़ेद वाला आलू। लाल वाला आलू chips papad के लिए सही नहीं होता है, इसलिए आप जब भी papad बनाएं या chips बनाएं तो इसके लिए पीला वाला ही आलू लें, जिससे हमारा papad बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसका छिलका रिमूव करके हम इसे पानी में ऐसे डाल देंगे, जिससे ये काला नहीं पड़ेगा। अब इसे दो तीन पानी से अच्छे से फिर से एक बार इसको वॉश करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसको काटेंगे। तो काटने के लिए यहाँ आपको ऐसे जिधर से चौड़ाई ज़्यादा हो उधर से काटना है। ये देखिए, तो इस तरीके से काट के पतले पतले स्लाइस में इसको अलग अलग कर लेना है। पहले बीच से काट के फिर इस तरीके से जैसे आपको सुविधा हो उस तरीके से आप काट लीजिएगा ऐसे स्लाइस में। ये देखिए, इस तरीके से ये स्लाइस बहुत पतला नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि आप chips कटर से काट लें, उससे ये जो papad बनेगा बिल्कुल बेकार बन जाएगा, सब टूट जाएगा। तो नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से थोड़ा सा मोटा इसको काटना है। तो अब मैं दिखाती हूँ कि अब इसे किस तरीके से काटना है। तो यहाँ दो स्लाइस में ले लूँगी और जैसे हम फ्रेंच फ्राई के लिए आलू को काटते हैं वैसे इसको काटना है, लेकिन थोड़ा सा पतला काटेंगे। इस तरीके से मैं आपको हाथ में लेके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा सा पतला है। इस तरीके से आलू को काट लेना है और काटने के बाद फ्रेंड्स इसे तुरंत पानी में डाल देना है। एक पीस और मैं काट के दिखा देती हूँ। ये देखिए, पतले पतले स्लाइस पहले काट लेना है, फिर इसमें से पतला पतला स्लाइस इस तरीके से खड़े में काटना है, यानी लंबाई में काटना है, जिससे हमारा chips लंबा दिखेगा। ये देखिए, और खाने में भी बहुत सही लगता है जब लंबा chips रहता है तो। तो इस तरीके से आलू को काट के पानी में डालते जाना है, जिससे आलू का स्टार्च जो है वो निकलते जाएगा, आलू हमारा काला नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से मैंने सारा आलू को काट लिया है। ये देखिए, तो अभी देख सकते हैं इसका पानी जो है क्लाउडी हो चुका है तो इसे दो तीन पानी से फिर हम अच्छे से वॉश कर देंगे और देख सकते हैं कि लंबाई में मैंने इसको काट के तैयार किया है ताकि इसका जो पापड़ बने वो सूखने के बाद भी छोटा ना दिखे और खाने में, देखने में दोनों में अच्छा लगे। तो इस तरीके से पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें दो पिंच के बराबर मैंने फिटकरी डाल दिया है। इससे आलू काला नहीं पड़ेगा। जब हम पापड़ सुखाते हैं तो बहुत लोगों का पापड़ काला हो जाता है। तो इस तरीके से अगर जो आप आलू के पानी में थोड़ा सा फिटकरी डाल देंगे तो ये काला नहीं पड़ेगा। तो इसे 10 से 15 मिनट मैंने पानी में ऐसे छोड़ दिया था। अब उस फिटकरी वाले पानी से निकाल लेंगे, एक पानी से धो लेंगे और तो इस तरीके से इसको साफ़ कर लेंगे। तो इसे मैंने अलग बर्तन में रख लिया है और यहाँ डाल दिया है नमक। तो नमक मैंने यहाँ एक चम्मच से थोड़ा सा कम डाला है और यहाँ इसके ऊपर एकदम खौलता हुआ पानी हमने डाल दिया है। उतना पानी डालना है कि जिससे आलू अच्छे से डूब जाए पानी में। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो नमक है हर जगह फैल जाए। तो इस तरीके से स्पून से मिक्स करके इसे ढक के हम कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि आलू अच्छे से इसमें गर्माहट से अच्छे से कुक हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक घंटे बाद पानी ठंडा हो चुका है, आलू बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, इससे आलू टूटेगा नहीं और कुक भी हो जाता है। अगर जो आप गैस पे इसको पकाते हैं तो ये जल्दी टूट जाएगा क्योंकि पतला पतला है। तो इस तरीके से अब इस पानी से हम निकाल के एक जाली वाले बर्तन में रख लेंगे ताकि इसका पानी जो है ड्रेन आउट हो जाए, जो एक्स्ट्रा पानी इसमें लगा हो। तो मैंने सारा आलू निकाल लिया पानी में से, अब इसे धूप में फैला देते हैं। तो एक एक finger chips को ऐसे लेके हम धूप में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सूख जाए और एक एक जब उठा के रखेंगे तो ये टूटेगा भी नहीं। तो इस तरीके से आलू को बहुत आराम से उठा के ऐसे धूप में हम फैला देंगे। या मैं पास से दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, इस तरीके से धूप में करके मैंने फैला दिया है। देखने में भी सुंदर लग रहा है और अच्छे से ये सूख जाएगा। एक दिन की धूप में ये बहुत अच्छे से सूख जाएगा क्योंकि हमने इसे पतला पतला काट के तैयार किया है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, अब हमारा chips जो है एक दिन की धूप में बहुत अच्छे से सूख गया है। ये देखिए, इस तरीके से ये टूटता भी नहीं है। अगर जो हम अच्छे से इसे पकाएं, अच्छे से सुखाएं तो बिल्कुल फ्रेश हमारा ये finger chips बन के तैयार होता है आलू का। तो अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही बढ़िया ये chips बन के तैयार हुआ था, तो फ्राई करके मैं दिखाती हूँ। तो गैस पे ये जो मैं कढ़ाई रखी हूँ, तेल इसमें डाल के बहुत अच्छे से गर्म कर ली हूँ। तो अब मैं इसमें फ्राई करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये फूल के मोटा भी हो जाएगा और बिल्कुल खस्ता क्रिस्पी ये पापड़ बन के तैयार होता है। ये देखिए, कलर देखिए बिल्कुल वाइट है, ये ब्लैक नहीं पड़ा सूखने के बाद भी। जैसा हमारा आलू का कलर था वैसा ही सूखने के बाद भी है। तो इस तरीके से दो तीन बैच फ्राई कर लेती हूँ और आप देखते जाइए कि ये कितना बढ़िया से ये फ्राई हो रहा है। ये देखिए, और बहुत सस्ते में मात्र बीस रुपए के आलू में हम सौ रुपये का पापड़ बना सकते हैं घर पर, क्योंकि मार्केट वाला बहुत महँगा मिलता है और साथ साथ घर का जो होता है काफ़ी टेस्टी और हेल्दी तरीके से हम बनाते हैं। तो इस तरीके से मैंने आधे पापड़ को फ्राई कर लिया है, आधे से थोड़ा कम ही। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसको फ्राई करके कि ये कितना क्रिस्पी और खस्ता बना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, अब हमारा पापड़ फ्राई हो चुका है। ये आलू का finger chips बहुत ही खस्ता बना है, ये देखिए बहुत इजीली टूट जा रहा है। और यहाँ क्रश करके मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही खस्ता बनता है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपका भी आलू का जो finger chips है बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसको और टेस्टी बनाने के लिए आप पेरी पेरी मसाला डाल के, चाट मसाला डाल के खा सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट और न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय, जय Shri Hari, thank you for watching.